Hello friend, welcome to the channel solution. आज हम बात करने वाले हैं इंटरेक्शन सीरीज का अगला टॉपिक, जिसमें हम बात करेंगे आपके cimetidine ड्रग का दूसरे इंपॉर्टेंट ड्रग के साथ क्या-क्या पॉसिबल इंटरेक्शन हो सकता है। सबसे पहले सबसे पहला काम करेंगे वो है आपका cimetidine कौन से कैटेगरी का ड्रग है और इसका यूज क्या है। Cimetidine जो है एंटी सिक्रेटरी कैटेगरी का ड्रग है, यानी कि एक ऐसा ड्रग जो कि आपके जीआई में एक्सेसिव तरीके से सिक्रेट होने वाले gastric juice that is HCl, इसके सिक्रेशन को कम करने का काम करता है और ये पेप्टिक अल्सर में रिलीफ प्रोवाइड करेगा। चूंकि पेप्टिक अल्सर के पीछे का जो लॉजिक है वो ये है कि अटैकिंग और डिफेंसिव फैक्टर जो होते हैं हमारी बॉडी में, इनके बीच में इम्बैलेंस हो जाना, यही है आपके पेप्टिक अल्सर का कारण। अटैकिंग का मतलब है आपके एसिड के सिक्रेशन का ज़्यादा हो जाना और डिफेंसिव का मतलब होता है आपके जो ऐसे फैक्टर्स हैं जो प्रोटेक्ट करके रखते हैं, दैट मीन्स बाइकार्बोनेट, इनके सिक्रेशन या उनके फॉर्मेशन का कम हो जाना। सो, हम क्या कर सकते हैं, हम इस एसिड के सिक्रेशन को कम कर देते हैं। अगर जो बढ़ा हुआ है इसको अगर हम कम कर दें तो आप पेप्टिक अल्सर में काफ़ी हद तक रिलीफ प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इस ही एसिड के सिक्रेशन को कम करने में जो सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं यही कैटेगरी के ड्रग कहलाते हैं एंटी सिक्रेटरी, और इसके अंदर का एक इंपॉर्टेंट एग्जांपल है आपका cimetidine. So this topic is taken from basic and clinical pharmacology Katzung twelfth edition, page number 1150 to 1162। Reference बहुत जरूरी है, आप इसका फर्दर स्टडी करना चाहें तो किसी भी बुक से कर सकते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इस cimetidine में एक्चुअली है क्या, उसकी कौन-कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि उसको ड्रग इंटरेक्शन के लिए प्रोवोक करती है। तो यहाँ पे cimetidine बेसिकली इनहिबिट कर सकने की एबिलिटी रखता है किसको, hepatic microsomal drug metabolising enzyme को। ऐसे एंजाइम जो कि आपके लीवर के माइक्रोसोमल पार्ट से रिलीज होते हैं, जिनका जो काम होता है वो डिफरेंट तरह के ड्रग के metabolism के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। तो इसी metabolism के लिए रिस्पॉन्सिबल माइक्रोसोमल एंजाइम को इनहिबिट कर सकने की एबिलिटी होती है आपके cimetidine में, जिसके कारण से साथ में लिए गए दूसरे ड्रग का जो एक्शन है वो इसी cimetidine के द्वारा अफेक्ट हो सकता है। तो ये एक पॉसिबिलिटीज है इंटरेक्शन की वजह से। सबसे पहले तो मैं आपको बेसिक में समझा दूं बेसिकली इंटरेक्शन होता क्या है। इंटरेक्शन का मतलब है इंटरएक्शन, यानी कि दो के बीच में एक्शन, और ये जो एक्शन है इसका रिजल्ट दो हो सकता है, आपके लिए अच्छा भी हो सकता है और आपके लिए बुरा या बहुत बुरा भी हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है दोनों के आपस के नेचर की। एग्जाम्पल की अगर बात करें तो अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूं डेली लाइफ का, तो ये देखिए बहुत सिंपल सा एग्जाम्पल है। अगर आपने थोड़ी देर पहले दूध लिया हुआ है और इसके थोड़ी ही देर बाद आप नींबू का पानी पीते हैं, तो ये दोनों आपस में इंटरेक्ट कर सकते हैं, जो कि आपके लिए सही नहीं होगा।
लेकिन अगर आपने थोड़ी देर पहले कोई जूस लिया हुआ है और उसके थोड़ी देर बाद आप कुछ अच्छा सा गुनगुना पानी लेते हैं तो वो उनके इफेक्ट को मदद कर सकते हैं। So this are example of interaction. So ये जो हमारा cimetidine है वो इनहिबिट करेगा माइक्रोसोमल ड्रग मेटाबॉलिज्म एंजाइम को। और यहाँ पे एक और चीज़ देखिए, इसके साथ इंपॉर्टेंट चीज़ है वो क्या है, सिर्फ ये cimetidine के साथ एप्लीकेबल है, जबकि एंटी सिक्रेटरी के अंदर जो और एग्जाम्पल है लाइक रेनिटिडिन, फैमोटिडिन, निजाटिडीन, ये अफेक्ट नहीं करते हैं। तो ये आपके GPAT के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट हाईलाइटिंग पॉइंट हो गया। मे बी आस्क और may not be ask, but it is important, so you should remember this point. आगे हम बात करें, may inhibit the renal tubular secretion of weak base. ये आगे जा करके इनहिबिट कर सकता है रीनल ट्यूबुलर सिक्रेशन को, किसके, वीक बेस को। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट इंटरेक्शन के रिस्पॉन्सिबल फैक्ट है। अब अगर ये वीक बेस का इनहिबिशन हो गया सिक्रेशन के रेस्पेक्ट में, तो इंटरेक्शन के लिए इनको एक अपॉर्चुनिटी मिल रही है ऑब्वियसली। सो ये हो गया उनके कॉज करने वाले फैक्टर्स। अब हम बात करेंगे इंपॉर्टेंट ड्रग जो कि आपके cimetidine के साथ इंटरेक्ट करेंगे और उनके इंटरेक्शन से होगा क्या, इसके पॉइंट टू पॉइंट एक्सप्लेनेशन। पहला जो ड्रग है वह है आपका एटाजानावीर। आपको ये याद है क्या ये कौन सी कैटेगरी का है? पिछले वीडियो में हमने आपको इसकी कैटेगरी लिख करके ब्रैकेट में दी थी, लेकिन आज के वीडियो में मैं आपको कैटेगरी नहीं लिखूंगा क्योंकि आपका ये होमवर्क होगा। ऑल्दो मैं पहला बता दूं, ये जो आपका एटाजानावीर है वो बेसिकली एंटीवायरल ड्रग का एग्जाम्पल है। क्या इंटरेक्शन होगी? डिक्रीज absorption ऑफ एटाजानावीर। ये क्यों? क्योंकि ये डिक्रीज होना इस बात के लिए इंडिकेशन है क्योंकि एटाजानावीर के absorption के लिए हमको एसिड मीडियम की जरूरत पड़ती है और एसिड की मीडियम को अवॉइड करने के लिए हम क्या यूज कर रहे हैं, cimetidine. सो cimetidine ने एसिडिक रिक्वायरमेंट को पूरा होने नहीं दिया, जिसकी वजह से इस एटाजानावीर का absorption क्या हो रहा है, कम हो रहा है। समझ गए आप क्या पॉइंट समझाना चाह रहा हूं मैं? ये बात हो गई। यहाँ पे एक महत्वपूर्ण नोट के फॉर्म में भी लिखिए, other H two blocker and proton pump inhibitor would be expected to have same effect. Other तरह के जो एग्जांपल हैं जो आपके एच टू रिसेप्टर को ब्लॉक करते हैं या जो पीपीआई है, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर है, ओमेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, ये भी इसी तरीके से काम करेंगे ऐसा माना गया है। It is expected, not documented, it is expected. अगला जो ड्रग है जो इंटरेक्ट कर सकता है cimetidine के साथ, यह है बेंजोडायजेपिन। किस कैटेगरी का है? सेडेटिव में भी है, हिप्नोटिक्स में भी है, एंटी एंजाइटी में भी है ये आपका, तो ये आपको याद होना चाहिए। ये क्या करेगा? डिक्रीज metabolism ऑफ अल्प्राजोलम, यानी कि cimetidine alprazolam which is example of benzodiazepine category, इसके metabolism को डिक्रीज करेगा और इसके metabolism के डिक्रीज होने की वजह से जो अल्प्राजोलम का इफेक्ट है वो थोड़ा प्रोलॉन्ग जा सकता है, स्लीपीनेस मेंटेन हो सकता है या कुछ अदर इंटरेक्शन भी हो सकते हैं। इसके साथ ये आपके क्लोरडाइजेपॉक्साइड, डायजेपाम, हेलाजेपाम, जेपाम इनको भी अफेक्ट कर सकता है इनके metabolism को, लेकिन ये अफेक्ट नहीं करेगा किसको, ऑक्साजेपाम, लोराजेपाम या टेमाजेपाम को अफेक्ट नहीं करेगा। सो जिनको अफेक्ट नहीं करेगा वो भी याद रखने हैं आपको, और जिनको अफेक्ट करेगा वो भी याद रखने हैं आपको। अगला है कार्मुस्टिन, ये भी पढ़ा है कार्मुस्टिन, लोमुस्टिन आपने। तो ये क्या इंटरेक्ट करेगा, ये इंक्रीज करेगा बोन मैरो सप्रेशन को। अब जब बोन मैरो सप्रेशन होगा तो इससे हमारे आगे जाकर के आरबीसी के प्रोडक्शन में भी अफेक्ट आ सकते हैं। नेक्स्ट वन इज इंडिनावीर, यहाँ भी वीर है, यहाँ भी वीर है, समझ गए होंगे मैं क्या पूछना चाह रहा हूँ। इसका इंटरेक्शन क्या है, decrease absorption of indinavir, required acid for absorption, the like one previous one. यहाँ पे एक और महत्वपूर्ण जो पहले भी था, other H two blocker and PPI would be expected to have the same effect. फिर हम बात करते हैं लीडोकेन, लीडोकेन, प्रोकेन, बेंजोकेन, ये आपके लोकल एसिडिक के एग्जांपल हैं। ये क्या कर सकते हैं cimetidine के साथ इंटरेक्ट होने के बाद, डिक्रीज metabolism ऑफ लीडोकेन, हमारा cimetidine इस लीडोकेन के metabolism को डिक्रीज कर सकता है। इंक्रीज सीरम लीडोकेन कंसंट्रेशन, और इसके सीरम कंसंट्रेशन बढ़ने की वजह से इसके प्रोलोंगेशन या फिर इनके एक्यूमुलेशन की संभावना भी बढ़ सकती है, जो कि आगे इंटरेक्ट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा। फिर है आपका फेनिटोइन, ये भी पढ़ा हुआ है आपने। ये फेनिटोइन के साथ क्या इंटरेक्ट करेंगे, cimetidine will affect और decrease the phenytoin metabolism so that their availability will be little bit more. Increase serum phenytoin concentration as like the previous point. Next है आपका प्रोकेनामाइड, तो यहां भी देखिए decrease renal excretion of procainamide, procainamide के रीनल रूट से एक्सक्रीशन को कम कर देगा हमारा cimetidine, और इसके वजह से इंक्रीज सीरम प्रोकेनामाइड कंसंट्रेशन होंगे जो कि एक्यूमुलेटिव इफेक्ट शो कर सकते हैं और उसके इफेक्ट को प्रोलोंगेशन भी कर सकता है depending on the situation and patient related factor also. Last last है हमारा क्विनिडीन। ये जो हमारा cimetidine है वो क्विनिडीन के साथ क्या इंटरेक्ट करेगा, ये विल इनहिबिट और decrease the metabolism of quinidine, increase serum quinidine concentration as like the previous one. तो ये टू दी पॉइंट है, इनमें कुछ ज्यादा एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता नहीं थी। क्या इफेक्ट है, क्यों है, ये आपको याद होना चाहिए ताकि आप किसी भी एग्जाम में इसको लॉजिक लगा करके यूज कर सकें। That's all for the day. Thank you very much for watching this video. नमस्कार, टेक केयर।